हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to GYAN LAB। तो आज हम लोग आगे का टॉपिक कंटिन्यू करने वाले हैं। तो हमें पता है कि हम लोग ने पिछले सेशन में क्या क्या किया था। हम लोग ने स्टैंडिंग वेव्स को बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया था। स्टैंडिंग वेव्स की प्रॉपर्टी, स्टैंडिंग वेव्स का कंपैरिजन विद प्रोग्रेसिव वेव, ये हमने बहुत अच्छे से समझ लिया था। मैंने आपको बताया था और मैंने आपका एक एक पॉइंट क्लियर किया था, ठीक है। आपको कोई डाउट नहीं आया क्योंकि कमेंट सेक्शन में कुछ भी कमेंट्स नहीं आए, इसका मतलब आपको कोई डाउट नहीं आया, आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो आज हम उसके आगे का कंटिन्यूशन करने वाले हैं। अभी वेव्स खत्म हो गए, अभी हम लोग साउंड वेव के साथ कुछ करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? साउंड वेव के साथ। साउंड वेव मतलब हम लोग लॉन्जिट्यूडनल वेव्स के साथ कुछ आगे पीछे करेंगे, उसके इसके बारे में हम लोग कुछ समझेंगे और कुछ हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होंगे उनके बारे में भी हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो क्या करोगे? सब्सक्राइब करोगे, अपने फ्रेंड्स के साथ क्या करोगे? शेयर कर दोगे वीडियो को, वीडियो को लाइक कर दोगे। चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं हमारा आज का हमारा टॉपिक क्या क्या होगा। तो आज हम लोग कवर करने वाले सबसे पहले free and forced vibration and what is harmonic and overtone. आज के सेशन में हम लोग ये दो टॉपिक बहुत अच्छी तरीके से समझने वाले हैं और इसको कवर करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? Free and forced vibration. कौन सा vibration? Free and forced vibration. तो देखो अभी क्या है फ्री और forced vibration को हम लोग पहले समझ लेते हैं, फिर उसके बाद में हम लोग उसको अच्छे से जो हमें पार्ट में थ्योरी दिया है वो हम लोग कंपेयर करके पढ़ लेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमें समझना है कि ये फ्री vibration क्या होता है, ये forced vibration क्या होता है, ये दोनों चीज़ें हमें समझनी है, ठीक है। तो देखो फ्री vibration क्या होता है। तो फ्री vibration और forced vibration में हमें देखना है कि फ्री vibration क्या होता है, forced vibration क्या होता है। सीधी सीधी बातें हमें समझनी है। तो फ्री vibration पहला टॉपिक ले लेते हैं। पहला कौन सा टॉपिक ले लेते हैं? Free vibration. तो देखो फ्री फ्री vibration में हमें क्या दिया गया है। फ्री vibration है मतलब हमें कोई भी चीज़ें अपने आप से फ्रीली क्या करेगी, मूव कर सकती है, फ्रीली क्या करेगी, वो आगे पीछे हो सकती है। और vibration, vibration मतलब कुछ हमारा पार्टिकल्स क्या होने वाला है, आगे पीछे जाने वाला है, या फिर कुछ भी हमारा जो पेंडुलम होगा एक्सेट्रा एक्सेट्रा जो कुछ भी होगा वो हमारा फ्रीली मूव करेगा। भी फ्री vibration मतलब हमारी कोई फ्रिक्वेंसी इसमें इन्वॉल्व हो जाएगी, इसमें भी फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व होगी, फोर्स वाले में भी फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व होगी, करेक्ट है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, एक सेकंड में कितनी वेव्स हमारी बन रही है, ठीक है, एक सेकंड में हमारा कितना पार्टिकल आगे पीछे जा रहा है, वही हमारी फ्रीक्वेंसी होती है। सबसे पहले समझते हैं कि फ्री vibration क्या होता है। फ्री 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 vibration ये सिंपल शब्दों में अगर आपको बताऊँ तो ये अगर हम लोग ने एक ऑब्जेक्ट को, यहाँ पर देखो एक सिंपल मैंने ऑब्जेक्ट लिया है, यहाँ पर एक रिजिड ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट से मैंने यहाँ पर एक बॉब को लटका दिया है। इस बॉब को मैं यहाँ से खींच के यहाँ तक लेके जाऊँ और इसको रिलीज़ कर दूँ। क्या करूँ, इसको मैंने रिलीज़ कर दूँ। तो इसको रिलीज़ करूँगा तो ये क्या करेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे यहाँ पर जाएगा, फिर यहाँ पर आएगा, यहाँ पर जाएगा, फिर यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ पर जाएगा, फिर यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ पर जाएगा, फिर यहाँ पर आएगा और एक टाइम पे आके वो रुक जाएगा। सबको पता है, प्रैक्टिकली ये देख लिया है। चलो करके दिखाता हूँ मैं आपको। अभी ये हमारा माइक ले लेते हैं, ठीक है। अब इसको आप लोग समझो कि यहाँ पर देखो ये एक ही वायर है, ठीक है। ये पीछे वाला वायर थोड़ा छोड़ दो इसको, यहाँ पर देखो ये हमारा बॉब हो गया, ठीक है। अब मैंने देखो इसको ऐसे खींचा यहाँ पर और इसको मैंने छोड़ दिया, ये क्या किया, मूव कर रहा है, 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 देखो यहाँ पर आके रुक गया। अभी यहाँ पर थोड़ा एक्सेप्शन है कि ये वाला वायर भी नीचे से लगा है इसलिए जल्दी से रुक गया, ठीक है। फिर से करते हैं हम लोग, यहाँ से ऐसा छोड़ा, यहाँ पर ज़ूप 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 रुक गया, ठीक है। तो अभी ये जो वाइब्रेट कर रहा था, ये जो ऑक्सीलेट कर रहा था, ठीक है, ये ऑक्सीलेट कर रहा था, कर रहा था, कर रहा था, फिर क्या हो रही थी, इसकी एनर्जी कंटिन्यूसली कम होती जा रही थी। एनर्जी कम क्यों हो रही थी? क्योंकि इसके आजू बाजू में एयर था, एयर रेजिस्टेंस था, इसी वजह से ये क्या कर रहा था, इसका हर बार ऑक्सीलेशन क्या हो रहा था, कम हो रहा था। इसके अगर वेव बनाए तो ये क्या हो रही थी, एक बार हाई वेव जा रही है, फिर स्लो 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 लो होते जाते हैं, एक टाइम पे आके वो जीरो हो जाती है। ऐसे ऐसे वाले ऐसे वाली वेव को, ऐसे वाले ऑक्सीलेशन को हम लोग अनडैम्ड ऑक्सीलेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग? अनडैम्ड ऑक्सीलेशन, ठीक है। तो फ्री vibration में हमने क्या देखा कि वो फ्रीली वाइब्रेट हो सकती है। फ्रीली वाइब्रेट होने का मतलब है कि एक बार हम लोग ने छोड़ दिया एक जगह पे जाके, रिलीज़ कर दिया एक ऑब्जेक्ट को, फिर वो अपने फ्री मोमेंटम में, फ्री फ्रिक्वेंसी में, फ्रीक्वेंसी मतलब वो अपने आप ही मूव कर रही है, ना ही उसको हम लोग बार बार झटका दे रहे हैं, ना ही उसको एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, वो अपने ही मोमेंटम में, अपनी ही एनर्जी से वो फ्रीली मूव कर रही है और एक टाइम पर आके वो रुक जाती है। इसका मतलब क्या है, ये हमारा फ्री vibration हो रहा है, ठीक है। फ्री vibration कभी बोलेंगे जब हम कोई एक्सटर्नल फोर्स उस ऑब्जेक्ट पे हम लोग लगाने वाले नहीं हैं। चलो इसकी थ्योरी पढ़ लेते हैं, फिर इसके बाद में हम लोग forced vibration भी पढ़ लेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लोग फटाफट इसकी थ्योरी भी पढ़ लेते हैं और इसके कुछ डेफिनेशन होंगे वो भी हम अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, ठीक। तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा फ्री vibration कैसा हो रहा है हमारे पास। फ्री vibration मतलब हमारा कोई भी एक्सटर्नल फोर्स उसमें इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। वो अपने ही मोमेंटम में, अपनी ही नेचुरल फ्रिक्वेंसी से वो क्या कर रहा है, ऑक्सीलेट कर रहा है, आगे पीछे हो रहा है। चलो तो मैं यहाँ पर आपके लिए थ्योरी रीड कर लूँ थोड़ा सा। अभी देखो आपके स्क्रीन पर ये रहा, स्क्रीन पे theory. The frequency at which an object tends to vibrate when hit, plucked और somehow disturb in no is known as natural frequency. अभी हमें क्या बोल दिया गया है कि ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है हमारे पास जो जिसकी टेंडेंसी होती है, जिसको हम लोग क्या कर देते हैं, कभी हिट कर देते हैं, कभी हम लोग ने ऊपर से रिलीज कर दिया, कुछ भी कर दिया, और वो अपने ही मोमेंटम में क्या करता है, आगे पीछे आगे पीछे हो रहा है। ऐसे फ्रीक्वेंसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से वो अपना ऑक्सीलेशन कर रहा है। आगे, in this vibration object is not under the influence of any outside force. बहुत इंपॉर्टेंट बोल दिया है, कोई भी बाहर की एक्सटर्नल फोर्स इसमें इन्वॉल्व नहीं होगी। जैसे कि मैंने आपको बताया कोई भी एक्सटर्नल फोर्स यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं होगी। Okay, when a simple pendulum is pulled aside and released it performs free vibration with its natural frequency, जो कि मैंने आपको एग्जांपल लेके समझाया, ठीक है। पेंडुलम ले लिया, एक जगह पे जाके रिलीज़ कर दिया, रिलीज़ करने के बाद में वो ऑक्सीलेट करते जा रहा है, घूमते जा रहा है, घूमते जा रहा है और एक टाइम पे आके वो रुक जाता है, ठीक है। तो वो अपनी ही फ्रीक्वेंसी से, उस जो भी हम लोग बोलते हैं, जो अपनी फ्रीक्वेंसी से वो ट्रैवल कर रहा है आगे पीछे, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी बोल देते हैं, ठीक है। Similarly when a string of guitar is plucked At some point it performs free vibration which is natural frequency. अभी गिटार में भी जब आप लोग उसकी स्ट्रिंग टंग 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 बजाओगे ना, तो उसकी स्ट्रिंग भी क्या करती है, अपने ही एक बार हम लोग ने कर दिया, ठीक है, उसके बाद में वो क्या करती है, अपने आप ही वाइब्रेट हो रही है, अपने आप ही वाइब्रेट हो रही है। उसी vibration को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री vibration. आगे देखो क्या बोलता गया है, अभी कौन सी फ्रीक्वेंसी पे ट्रेवल करती है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे होती है। आगे, in free vibration the body at first is given an initial displacement. तो हम लोग फ्री फ्री vibration में हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग बॉडी को लेते हैं एक जगह पे जाके, फिर उसको डिस्प्लेस, पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, बॉडी को लेके जा रहे हैं एक जगह पे, मतलब उसका डिस्प्लेसमेंट पहले हो रहा है, फिर उसको वहाँ से रिलीज करते हैं। Okay, and the force is then withdrawn, the body starts vibrating and continues the motion in on its own. तो अभी बॉडी क्या कर रही है, अपने ही आप से वो मोशन करते जा रही है। ओके ना, no external force act on the body, कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। Further to keep in the keep it in motion, ठीक है, तो कोई भी एक्सटर्नल सब हम लोग फोर्स नहीं लगा रहे हैं, वो जो भी मोशन कर रही है वो अपने ही, जो हम लोग इनिशियली डिस्प्लेस किया था उतने ही उस पर वो अपने आप मोशन कर रही है। आगे, free vibration of the system means that system vibrates at its natural frequency. तो अभी फ्री vibration का मतलब क्या है कि वो जो सिस्टम है वो अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे ही क्या कर रहा है, वाइब्रेट हो रहा है। क्या कर रहा है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे वो वाइब्रेट कर रहा है। In in case of free vibration a body continues to lose energy due to frictional resistance of surrounding medium. तो देखो अभी क्या बोला गया है, मैंने जैसे कि मैंने आपको बताया, यह मूव करते जा रहा है, करते जा रहा है, करते जा रहा है, फिर उसके बाद में क्या होता है, उसकी एनर्जी अपने आप कम होती जाती है, कम होती जाती है। क्यों कम होती है, फ्रिक्शनल की वजह से। कौन सी फ्रिक्शन की वजह से, जो मीडियम में प्रेजेंट है। हम लोग सिंपली क्या बोलेंगे, एयर फ्रिक्शन की वजह से वो स्लो करते जाता है, एनर्जी लॉस होते जाती है। Therefore the amplitude of vibration goes on decreasing. तो आपको जैसे मैंने बताया कि पहले vibration देखो, पहले मैंने यहाँ से यहाँ ऑब्जेक्ट छोड़ा तो यहाँ से यहाँ गया, फिर उसके बाद में हम लोग ने क्या देखा कि वो फिर से उसी पोजीशन पे नहीं आ पाया, वो थोड़ा सा कम आ रहा है, फिर बाद में जा रहा है तो थोड़ा सा और कम हो रहा है, ऐसे करते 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 वो एक पोजीशन पे आके रुक गया, ठीक है। ये हमारा vibration हो रहा है। तो एम्पलीट्यूड कैसे आ रही है उसकी, एम्पलीट्यूड अगर मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊँ तो उसकी एम्पलीट्यूड देखो ऐसी कुछ आएगी। यहाँ पर इनिशियली अगर मैं देखूँ, अगर मैं इसको ऐसे देखूँ तो वो ऐसे ऐसे आ रही है, फिर उसके बाद में कम होती जा रही है और ऐसे कम होती जा रही है, एक बार में रुक जाती है, ठीक है। इसका मतलब बोलने का मतलब ये था। आगे देखते हैं अभी हम लोग पॉइंट, आगे देखते हैं क्या बोला गया है। Thus the amplitude of vibration goes on decreasing, the vibration of the body eventually stop and the body comes to rest. तो जैसे आपने देखा कि एक बार में वो आगे पीछे करती रहती करती रहती है और एक टाइम पे ऐसा होता है कि वो आगे रेस्ट पे रुक जाती है। The vibration in a drill machine and in the washing machine are forced vibration. तो ये फ्री vibration का हो गया। फ्री vibration फ्री vibration में हमने क्या देखा कि फ्री फ्री vibration किस कौन सी फ्रीक्वेंसी पे होता है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे होता है, ठीक है। नेचुरल फ्रीक्वेंसी कुछ भी हो सकती है उस vibration की, ठीक है। अगर मैं बोल रहा हूँ, अगर मैं नॉर्मली बोल रहा हूँ तो ये मेरी क्या हो गई, नेचुरल फ्रीक्वेंसी हो गई। अगर मैं ऐसे बोलूँगा ये तो ये मेरी फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई, करेक्ट है। जो मेरे पोलन की पार्टिकल्स जो यहाँ पर मूव हो रहे हैं मेरे आगे पीछे, उनकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई, ठीक है। तो ये सब क्या हो रहा है, हमारी फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है। तो ये फ्री vibration समझ गया। फ्री vibration में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स हम लोग नहीं लगाते, एक बार डिस्प्लेसमेंट कर दिया वो अपने आप मूव कर करके कर करके ज़ीरो में आ जाती है। उसकी एम्पलीट्यूड कैसी होती है, डिक्रीज होती जाती है, हर बार डिक्रीज होती जाती है और एक बार में आके रेस्ट पे रुक जाती है। समझ में आ गया। अभी हम लोग डिस्कस करते हैं forced vibration, ठीक है। क्या डिस्कस करेंगे हम लोग, forced vibration. चलो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए अभी हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं हमारा forced vibration. चलो forced vibration क्या होता है पहले वो समझ लेते हैं हम लोग। The vibration in a drill machine and it in washing machine are forced vibration. Also the vibration produced in the table top due to tuning fork of two different frequency are different as they are forced vibration due to two tuning fork of two different frequencies. तो ये सब दे दिया है, इसको हम लोग समझेंगे कि ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है ये सब, ठीक है, जिसकी फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है। आपको ये साइंस प्रैक्टिकल में दिख जाएगा, फिजिक्स के प्रैक्टिकल में जब लैब में जाओगे तो आपको ट्यूनिंग फोर्क दिखेगा, जिसको आप लोग ऐसे मारोगे तो वो ऐसे वाइब्रेट करती है, वाइब्रेट करती जाएगी करती जाएगी, ठीक है। और उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है कि वो इतने नंबर्स की फ्रीक्वेंसी है, इतनी नंबर फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकती है। तभी हम लोग forced vibration के बारे में समझते हैं, जैसे हम लोग ने फ्री vibration के बारे में समझा था। तो फ्री vibration में हम लोग ने क्या किया था, हम लोग ने ये देखो यहाँ पर पेंडुलम लिया था, इस पेंडुलम को हम लोग ने क्या किया था, ऐसे लेके गए और इसको छोड़ दिया। तो ये क्या कर रहा था, आगे पीछे आगे पीछे करते जा रहा था करते जा रहा था और ये आके रुक गया था। अभी forced vibration में हम लोग क्या करेंगे, ये देखो ये हमारा सेम पेंडुलम है, इसको हम लोग ऐसे करेंगे, ये आ रहा है, ये टपाटप, ऐसा हम लोग बार बार एक्सटर्नल फोर्स बार बार एक्सटर्नल फोर्स क्या कर रहे हैं हम लोग अप्लाई करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये forced vibration मतलब क्या, फोर्स्ड फोर्सफुली हम लोग क्या कर रहे हैं, vibration कराने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ड्रिल मशीन में भी हम लोग क्या करते हैं, जब तक आप लोग ड्रिल मशीन को पुश नहीं करोगे, उसके ऊपर फोर्स अप्लाई नहीं करोगे, वो अंदर की तरफ नहीं जाती है। अगर आपने कभी ड्रिल मशीन यूज़ करी होगी तो उसको आपको क्या करना पड़ता है, दबाना पड़ता है, दबाओगे तभी वो अंदर की तरफ जाती है, करेक्ट। तो ये हो गया हमारा forced vibration हो गया। अब इसके बारे में हम लोग समझते हैं कि forced vibration होता क्या है। और देखो यहाँ पर क्या होगा कि अभी मैं सेम एग्जाम्पल देखो देखो यहाँ पर मेरे पास हो गया ये सॉलिड फिक्स्ड ऑब्जेक्ट, यहाँ से मैंने पेंडुलम ले लिया। पेंडुलम को मैं यहाँ से क्या करूँगा, ऐसे टपाटप टपाटप मारते जाऊँगा मारते जाऊँगा, ये क्या करेगा, यहाँ से यहाँ यहाँ से यहाँ सेम एम्पलीट्यूड से क्या करेगा, ऑक्सीलेट करते रहेगा। क्या बोला मैंने, सेम एम्पलीट्यूड से क्या करेगा, ऑक्सीलेट करता रहेगा करता रहेगा। इसका ऑक्सीलेशन क्या होगा, कम नहीं होगा, जितना ऑक्सीलेशन है उतना ही ऑक्सीलेशन का यहाँ पर वो रहेगा, ठीक है। हम लोग बोल सकते हैं कि इसकी एम्पलीट्यूड क्या होगी, ऑलमोस्ट सेम रह सकती है। क्या रह सकती है, इसकी एम्पलीट्यूड सेम हो सकती है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम इसमें, forced vibration समझ गया। अभी देखो इसका हम लोग इसमें कुछ और डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले हम लोग ने क्या देखा था, फ्री vibration. तो ये फ्री vibration के ऊपर जो है उसको हम लोग क्या बोल देंगे, forced vibration बोल देंगे। अभी देखो यहाँ पर हम लोग थियरी रीड कर लेते हैं, उसके बाद में आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि forced vibration होता क्या है। तो अभी देखो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं।
In forced vibration an external periodic force is applied. तो मैंने क्या बोला था, एक external periodic force, periodic force क्यों बोला है, कंटिन्यूसली हर एक इंटरवल पे टप टूप टप टूप टप टूप मारते जा रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते जा रहे हैं, ठीक है। On a body whose natural period is different from the period of the force, जिसका नेचुरल पीरियड, नेचुरल पीरियड मतलब जो उसका इंटरवल है कि यहाँ पर गया इतने टाइम में इतने टाइम पे आएगा, तो वो अलग है, और जो हम लोग उसको एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, उसका फोर्स का पीरियड अलग है। Okay, the body is made to vibrate with a frequency equal to that of external impressive frequency. तो अब ये, ये फ्रीक्वेंसी जो हम लोग क्या करते हैं, अभी हम लोग एक्सटर्नल अप्लाई कर रहे हैं, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी अप्लाई कर रहे हैं, तो ये अभी हमारे ऊपर है कि हमें कितने फ्रीक्वेंसी के ऊपर चाहिए। अगर मुझे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में चाहिए तो मैं नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या करूँगा, ज़्यादा कर दूंगा, टप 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 मारते रहूँगा, तो क्या करेगा, जल्दी जल्दी वाइब्रेट करेगा, करेक्ट है। या फिर हम लोग उसको कम भी कर सकते हैं, जितना हमारा रिक्वायर्ड है हम उतना फ्रीक्वेंसी इस फ्री forced vibration में सेट कर सकते हैं, ठीक है। आगे, the amplitude of the force vibration depends upon the difference between the frequency of external periodic force and the natural frequency. अभी बहुत अच्छे से समझो कि इन दोनों फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस, इन दोनों डिफरेंस कौन कौन से फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस, एक हो गया हमारा नेचुरल फ्रीक्वेंसी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस, और एक हमारा जो हम लोग ने डिफरेंट अब एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो हम लोग बोलेंगे, इन दोनों का जो हमें डिफरेंस मिलेगा, ठीक है, इन दोनों का जो हमें डिफरेंस मिलेगा वही हमें क्या दे देगा, वही हमें क्या दे देगा, एम्पलीट्यूड। क्या दे देगा हमें, एम्पलीट्यूड। इन दोनों फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस मुझे क्या देगा, एम्पलीट्यूड देगा। ये पॉइंट आपके बुक में अच्छी तरीके से दिया है, उसको हाईलाइटर से हाइट हाईलाइट कर लो, नोटबुक में कहीं पर एक पॉइंट पर लिख लो कि इन दोनों का डिफरेंस क्या देगा, इन मुझे इन दोनों का डिफरेंस मुझे क्या देगा, एम्पलीट्यूड देगा। इन दोनों का डिफरेंस अगर एकदम लो है, एकदम लो है मतलब अगर मैंने माना नेचुरल फ्रीक्वेंसी मैंने थर्टी मान ली और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी मैंने थर्टी मान ली, तो मेरा एम्पलीट्यूड क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। एम्पलीट्यूड क्या होगा मेरा, मैक्सिमम होगा। अगर मेरा यहाँ पर डिफरेंस कितना होगा, ये नेचुरल फ्रीक्वेंसी मैंने थर्टी समझ लिया और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है वो मैंने कितना समझ लिया, वन फिफ्टी समझ लिया, तो इनके बीच में डिफरेंस कितना आ गया, वन ट्वेंटी का डिफरेंस आ गया। तो इतना बड़ा डिफरेंस है मतलब अपनी एम्पलीट्यूड थोड़ी सी कम है। अब ये हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या है, ठीक है, समझ में आ गया। ये पॉइंट बहुत अच्छे से अपने नोटबुक में नोट डाउन करके रख लो कि डिफरेंस में हमें क्या देगा, इन दोनों का डिफरेंस हमें एम्पलीट्यूड का चेंज देगा, ठीक है। कौन कौन सा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस हमें क्या देगा, एम्पलीट्यूड की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। अभी देखते हैं कम ज़्यादा क्या है ये, चलो देखते हैं अच्छे से आगे क्या बता दिया गया है यहाँ पर। चलो आगे देखते हैं। दी बॉडी, हाँ, the amplitude of the forced vibration depends upon the difference between Frequency of external periodic force and the natural frequency of the body, if the difference is small, अभी ये भी पॉइंट अच्छे से नोट डाउन कर लो, मैंने क्या बताया था। If the difference is small, दोनों के बीच में अगर डिफरेंस स्मॉल है, the amplitude of the force is large and vice versa, जो कि मैंने आपको बताया। क्या बताया था मैंने, अगर मेरा दोनों अगर सेम हो गई, डिफरेंस बहुत छोटा हो गया तो एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा बड़ा होगा। अगर डिफरेंस बहुत ज़्यादा बड़ा होगा तो एम्पलीट्यूड हमारी बहुत छोटी होगी। इसका मतलब ये जो डिफरेंस है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हमारा क्या है, एम्पलीट्यूड है, ठीक है। डिफरेंस अगर कम हुआ तो एम्पलीट्यूड बढ़ेगा, एम्पलीट्यूड यहाँ पर डिफरेंस ज़्यादा हुआ तो एम्पलीट्यूड हमारा कम होगा, ठीक है। समझ में आ गया? ये पॉइंट को हाईलाइट करके रख लो, स्टार मार्क करके रख लो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड वाइस वर्सा क्यों बोला कि अगर कम ज़्यादा होगा तो ये भी कम ज़्यादा कर देंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे वाला पॉइंट क्या बोल रहा है। तो आगे वाला पॉइंट देखते हैं अभी हम लोग। आगे में क्या बोला गया है, <coughs> if the frequency exactly matches, अगर दोनों फ्रीक्वेंसी एक दूसरे से मैच कर जाती है तो देखो क्या होता है, in in the term as resonance and the amplitude of vibration is maximum. अभी यहाँ पर एक नया टर्म आ गया है रेजोनेंस। रेजोनेंस का मतलब क्या है, जब हमारी नेचुरल फ्रीक्वेंसी और जो एक्सटर्नल फोर्स है, जो एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी हम लोग दे रहे हैं, अगर वो दोनों फ्रीक्वेंसी सेम हो गई, सेम हो गई तो हमें क्या मिलेगा, हमें रेजोनेंस मिलेगा। रेजोनेंस मिलेगा इसका मतलब एम्पलीट्यूड हमारा मैक्सिमम होगा। रेजोनेंस मतलब क्या, रेजोनेंस मतलब क्या, फिर से हमको मैं आपको बता रहा हूँ, जब हमारी natural frequency natural frequency equal होगी, या फिर नेचुरल फ्रीक्वेंसी अगर मैंने मान लिया कि मेरी फिफ्टी हर्ट्ज है, क्या है मेरी फिफ्टी हर्ट्ज है, और मेरी एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है, एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी, अगर ये भी मेरी फिफ्टी हर्ट्ज हो गई, ये दोनों क्या हो गई, सेम हो गई। अगर नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी सेम हो गई तो ऐसे कंडीशन में हम लोग क्या बोलते हैं कि रेजोनेंस हो गया। क्या हो गया, रेजोनेंस हो गया। रेजोनेंस हो गया, इसका मतलब हमारा एम्पलीट्यूड हमें क्या मिला, एम्पलीट्यूड हमें लार्ज मिलेगा। क्या मिलेगा, लार्ज। लार्ज मतलब जितना ज़्यादा उसकी कैपेसिटी होगी उतना हमारा एम्पलीट्यूड मिलेगा। मैं एक एग्जांपल देखिए बता रहा हूँ, ठीक है। क्या हमारा देखो कंटिन्यूसली हमारा कुछ देखो पेंडुलम का जो एग्जांपल था, पेंडुलम हमारा मूव कर रहा है, मूव कर रहा है अपनी फ्रीक्वेंसी से, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, और मैंने उसनी उतनी ही नेचुरल फ्रीक्वेंसी से मैंने एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी भी उतनी मान ली कि अभी देखो मैं समझाऊँ, एग्जांपल ले रहा हूँ कि हमारा जो पेंडुलम का बॉब है वो क्या कर रहा है, थर्टी हर्ट्ज से मूव कर रहा है, ठीक है, थर्टी हर्ट्ज से मूव कर रहा है, और मैंने थर्टी हर्ट्ज से एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना चालू कर दिया। क्या किया मैंने, थर्टी फोर्स से एक्सटर्नल सप्लाई चालू कर दिया, एक्सटर्नल फोर्स एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी क्या किया मैंने, स्टार्ट कर दिया। तो क्या करेगा वो, और थर्टी थर्टी क्या मिलेगा हमें, ज़्यादा मिल जाएगा, दोनों मिल जाएंगे, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, रेजोनेंस मिल जाएगा कि दोनों क्या कर दिए, मैच कर गए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी क्या किया, मैच कर गए। उसकी वजह से हमें एम्पलीट्यूड जो मिलेगा वो सबसे ज़्यादा वाला एम्पलीट्यूड मिलेगा, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलेगा, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस भी हम लोग ने अभी देखा था, इन दोनों का डिफरेंस हमें क्या देता है, एम्पलीट्यूड देता है, ठीक है। इन इन दोनों के बीच में जितना कम डिफरेंस उतना ज़्यादा एम्पलीट्यूड हमारा बड़ा, और जितना ज़्यादा डिफरेंस उतना हमारा एम्पलीट्यूड छोटा, ठीक है। और जब दोनों सेम हो जाएगा तो हमें क्या टर्म मिलेगा, रेजोनेंस। क्या टर्म मिलेगा हमें, रेजोनेंस मिलेगा। अच्छे से समझ लो इस टर्म को, पक्का समझ में आ गया। आगे चले, चलो आगे चलते हैं हम लोग।
आगे देखो, आगे an object vibrating with its natural frequency can cause another nearby object to vibrate. अभी यहाँ पर क्या बोला गया है कि एक हमारा नेचुरल फ्रीक्वेंसी में एक ऑब्जेक्ट वाइब्रेट कर रहा है, तो वो जो ऑब्जेक्ट वाइब्रेट कर रहा है वो अपने आजू बाजू वाले ऑब्जेक्ट को भी वाइब्रेट करने की ताकत रखता है, ठीक है। The second object absorb the energy transmitted by the first object and start vibrating if the natural frequency of the two matches. तभी यहाँ पर क्या बोला गया कि पहला वाले की वजह से दूसरा वाला वाइब्रेट करना चालू कर देगा, लेकिन जब ये यहाँ से पहले वाले से दूसरे वाले के पास जाएगा, ये होगा वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा, तो इसमें एनर्जी का लॉस हो जाएगा। एनर्जी का लॉस हो तो हो गया, लेकिन सेकंड वाला vibration क्या करने लगेगा, सेकंड वाला अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी से क्या करना पड़ेगा, वो वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देगा। ओके, अभी यहाँ पर क्या लिखा है, you have seen the example of two simple pendulum supported from a string in the previous chapter. अभी प्रीवियस चैप्टर में वो हमारा टॉपिक छूट गया था, ठीक है, ऑक्सीलेशन में वो टॉपिक अच्छे से दिया था कि हम लोग ने एक, एक फिक्स ऑब्जेक्ट से हम लोग ने दो बॉब लगा दिया, दोनों बॉब को हम लोग ने सेम फ्रीक्वेंसी से फेंका था। तो यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है, the second object is set to undergo forced vibration, string और air column can also undergo forced vibra-, forced oscillation. If the frequency of the external source of the sound is closed to the natural frequency of the system, resonance is said to occur and we hear a louder sound. ठीक है, तो अभी यहाँ पर साउंड के केस में है, अगर मैं सेम, अगर मेरी फ्रीक्वेंसी में अगर मेरा एक और डुप्लीकेट यहाँ पर आ गया और हमारी दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होगी तो आपको हमारी आवाज़ बहुत ज़्यादा ज़ोर से सुनाई देगी कि मेरी आवाज़ प्लस मेरे डुप्लीकेट की आवाज़ दोनों एक ही फ्रीक्वेंसी में ट्रेवल करें तो आपको एक बड़ी आवाज़ सुनाई देगी, एक लाउडर आवाज़ सुनाई देगी। सेम हमारा एग्जाम्पल होता है, मिलिट्री वाले जाते हैं, पता है आपको कि हमारे समझो थर्टी, थर्टी लोगों का ये है, आर्मी का कुछ है, ठीक है, ग्रुप है, वो लोग एक ब्रिज पे से मार्च पास करके वो जा, जा रहे हैं, ठीक है, एक दो एक दो, और उनका क्या है फ्रीक्वेंसी मैच हो गया, ब्रिज का फ्रीक्वेंसी और अगर उनका फ्रीक्वेंसी मैच हो गया तो ये भी हो सकता है कि वो ब्रिज शायद से कोलैप्स हो जाए, ठीक है, क्योंकि इन दोनों की क्या हो गई फ्रीक्वेंसी मैच हो गई, समझ रहे हो क्या हो गया, रेजोनेंस हो गया दोनों के बीच में, तो ब्रिज का स्ट्रक्चर क्या कर सकता है, डैमेज हो सकता है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेजोनेंस कंडीशन। ये क्या हो रहा है, अकर हो रहा है। रेजोनेंस कंडीशन कभी अकर होगा जब हमारी नेचुरल फ्रीक्वेंसी और जो एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो अगर एक, एक दूसरे से सेम हो गई, सेम एक पॉइंट पर आके मिल गई, तो उस टाइम पे हमें क्या मिल जाता है, रेजोनेंस मिल जाता है। रेजोनेंस की वजह से हमें क्या मिलता है, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलेगा। साउंड में अगर रेजोनेंस होगा तो क्या बोलेंगे हमको कि लाउडर साउंड हमें मिलेगा। समझ में आ गया। तो अभी तक हम लोग ने क्या क्या देखा, free vibration and force vibration. Free vibration में हम लोग ने एक अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी तो क्या करता है, ट्रैवल करता है। forced vibration में क्या होता है, हम लोग external supply, external force, external frequency देते हैं ताकि वो फोर्सफुली हम लोग उसको करवाते हैं vibration, ठीक है। दोनों का अगर मुझे डिफरेंस चाहिए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी का मुझे डिफरेंस मिलेगा, जो भी डिफरेंस मिलेगा उससे मुझे एम्पलीट्यूड मिल जाएगी। दोनों का डिफरेंस अगर छोटा होगा तो एम्पलीट्यूड बड़ी होगी, दोनों का डिफरेंस अगर बड़ा होगा तो एम्पलीट्यूड छोटी मिलेगी, ठीक है।
डिफरेंस बढ़ा तो एम्पलीट्यूड छोटी, डिफरेंस छोटा तो एम्पलीट्यूड बड़ी, ठीक है। अगर दोनों इक्वल हो गए तो हमें क्या मिलेगा, रेजोनेंस मिलेगा। दोनों इक्वल हो गए तो हमें क्या मिलेगा, रेजोनेंस मिलेगा, करेक्ट। समझ में आ गया पक्का? तो चलो टॉपिक Harmonics एंड overtone. तो अभी हमें समझना है कि Harmonics क्या होती है, क्या Harmonics overtone सेम होते हैं, क्या overtone होता है, क्या Harmonics होती है। ये सारा जो अभी डाउट है, बहुत सारा कन्फ्यूजन होता है इसमें, वो आज हम लोग क्लियर करेंगे इस सेशन में, ठीक है। कि Harmonics होती क्या है, overtone क्या होता है, क्या overtone Harmonics हो सकती है या फिर Harmonics overtone हो सकती है, ऐसा कोई क्या है रिलेशन क्या है, वो सब आज हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं, पेन पेंसिल बुक निकाल के रख लो। चलो स्टार्ट करते हैं, टॉपिक लगा लो आज का, Harmonics, Harmonics and overtone, Harmonics and overtone. अभी यहाँ पर overtone मतलब क्या होता है? overtone मतलब समथिंग ओवर is सब समथिंग ओवर, ठीक है। overtone मतलब जो मैं बोल रहा हूँ उससे भी ज़्यादा, मतलब नेचुरल जो होगा, नेचुरल से ज़्यादा जो कुछ भी होगा उसको हम लोग overtone में डाल देंगे। अभी मैं आपको ये ओवरव्यू दे रहा हूँ, अभी आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि फ्रीक्वेंसी, Harmonics और ओवरफ्लोर्स, overtone क्या होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा रीड कर लेते हैं, फिर उसके बाद में मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर देखो क्या क्या दिया है हमारे बुक में। When a string or an air column is set into vibration by some means, the wave are reflected from one end and stationary wave can be formed. तो यहाँ पर हमारे पास एग्जांपल क्या दे दिया है कि हम लोग ने एक स्ट्रिंग लिया है, एक पाइप के अंदर रखा है, वहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं या फिर हमारा स्ट्रिंग परफॉर्म कर रहा है, तो वहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक एंड क्लोज है, तो वहाँ पर भी हमारी वेव तैयार हो रही है, स्टैंडिंग वेव तैयार हो रही है। आगे, an important condition to form stationary waves depend on the boundary condition. अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ठीक है, स्टैंडिंग वेव बनाने के लिए कि उनकी बाउंड्री कंडीशन क्या है, दोनों एंड क्या है हमारे ब्लॉक्ड होने चाहिए, करेक्ट है। हम लोग ने दोनों एंड क्या किया था, ब्लॉक कर दिया था, बीच में हमारी स्ट्रिंग थी। तो यहाँ पर देखो यही कंडीशन को भी हम लोग आगे समझने वाले बहुत अच्छे से। कंडीशन that कौन क्या है ये, conditions that constraint the possible wavelength और frequency of vibration of the system. तो ये हमें देखना है कि ये frequency, vibration of the system, wavelength क्या है, ठीक है। तो ये सब मैंने आपको पहले भी दिखाया था, अभी आप फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि हमारी फ्रीक्वेंसी देखो, पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास ये एक है, दो हम लोग ने फिक्स ले लिया ऑब्जेक्ट, सिर्फ फिक्स साइड ले ली है, उसमें हमारा ये है, हमारा स्ट्रिंग लगा दिया हम लोग ने। जब मैंने अगर इसको एक बार वाइब्रेट किया तो वो कैसे करेगा, यहाँ पर कुछ ऐसे वाइब्रेट करेगा, ठीक है, कुछ ऐसे वाइब्रेट किया, यहाँ पर एक वेव फॉर्म बन रही है, यहाँ पर दो नो, नोड बनेंगे और एक यहाँ पर एक एंटी नोड बनेगा, करेक्ट है। अभी एक यहाँ पर मैं सेम ले लूँ और यहाँ पर मैं दो वेव तैयार करूँ, क्या करूँ मैं, दो वेव तैयार करूँ। यहाँ पर देखो दो वेव मतलब मैं यहाँ पर एक ऐसी वेव और एक यहाँ से ऐसी वेव, ठीक है, दो वेव तैयार की मतलब यहाँ पर नोड बन रहा है, यहाँ पर नोड बन रहा है, यहाँ पर नोड बन रहा है। अभी ये नोड कहाँ पर बनता है, एंटी नोड कहाँ पर बनता है, हमने अपने पहले वाले लेक्चर्स में डिस्कस कर लिया अच्छी तरीके से, आप लोग जाके देख लो। यहाँ पर क्या बनेगा, एंटी नोड, यहाँ पर क्या बनेगा, एंटी नोड। ठीक है, तो यहाँ पर देखो कितना बन रहा है, यहाँ पर दो वेव बन रही है। अभी आपको बताया कि वेव में वेवलेंथ का रिलेशन क्या है। एक वेवलेंथ में हम लोग बोलते हैं कि ये पूरी वेवलेंथ क्या हो जाती है हमारी, लैम्डा हो जाती है। इसकी आधी वेवलेंथ हम क्या बोलते हैं इसको, लैम्डा बाय टू बोलते हैं, और इसकी आधी हो गई तो हम लोग क्या बोलते हैं इसको, लैम्डा बाय फोर बोलते हैं। ये आपको बहुत अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए। अभी यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर अभी नेचुरल फ्रीक्वेंसी मतलब एक बार हम लोग ने यहाँ पर इसको क्या किया, रिलीज़ कर दिया, खींच के हम लोग ने रिलीज़ कर दिया, तो ये क्या करने लगा, वाइब्रेट करने लगा। अभी वाइब्रेट कर रहा है तो ये अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहा है, करेक्ट है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहा है। अगर हम लोग ने इसको कंटिन्यूसली क्या किया, बार बार हम लोग ने इसको पकड़ के खींचते रहे, बाहर से एक्सटर्नल फोर्स देते रहे, तो इसको हम लोग forced vibration बोल देते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले Harmonics और overtone. अभी Harmonics का डेफिनेशन क्या है, Harmonics का डेफिनेशन बहुत ईजी है, आप लोग लिख लो सब लोग। The integral part of, it is the integral integer, sorry sorry integral मत लिखो, integer of the natural frequency. ठीक है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या है, अगर मैंने मान लिया कि नेचुरल फ्रीक्वेंसी मेरी फिफ्टी हर्ट्स है, क्या मान लिया मैंने, नेचुरल फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्स मान ली, तो उसके जो भी इंटीग्रल पार्ट होंगे, ठीक है, इंटीग्रल पार्ट जो भी होंगे उसको हम लोग क्या बोल देंगे, इंटीग्रल पार्ट मतलब इंटीजर पार्ट मतलब एक दो तीन चार जो भी हमारे पार्ट होंगे, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ये जो हमारे इंटीजर्स होंगे उसके multiple of frequency, natural frequency, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, Harmonics बोल देते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Harmonics को हम लोग क्या बोलेंगे, integral integer multiple of natural frequency. यहाँ पर मैं इंटी इंटीजर लिख लूँ, ठीक है, उसके मल्टीपल में क्या होगा हमारा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगा, उसको हम लोग क्या बोल देंगे, उसको हम लोग क्या बोल देंगे, Harmonics बोल देंगे। यहाँ पर वन होगा, अगर मैंने नेचुरल फ्रीक्वेंसी मान ली फिफ्टी हर्ट्ज है तो one into fifty, fifty hertz आ गई, वो हमारी बन गई फर्स्ट हार्मोनिक। फिर टू आ गया, टू इंटू फिफ्टी हंड्रेड हो गया, तो उसको हम लोग मान लेंगे second harmonic. Three into fifty fifty हो गया तो वो क्या बन गया हमारा वन फिफ्टी, जिसको हम लोग मान लेंगे third harmonics, and etcetera etcetera, ऐसे हमारा चलता रहेगा। ठीक है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि कोई भी इंटीजर होगा उसके साथ अगर हम लोग ने नेचुरल फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई किया तो वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा क्या बन जाएगा, Harmonics बन जाएगा। अभी अच्छे से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ overtone के लिए, अच्छे से, बहुत अच्छे से सुनना। ये नेचुरल फ्रीक्वेंसी के ऊपर, ठीक है, क्या बोला मैंने, नेचुरल फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो भी हमारी फ्रीक्वेंसी होगी उसको हम लोग किस में डाल देंगे, overtone में डाल देंगे। नेचुरल फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो भी हमारा फ्रीक्वेंसी होगा उसको हम लोग किस में डाल देंगे, overtone में डाल देंगे। अच्छे से समझो, ओवर हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको overtone में आपको क्या मिलेगा, first overtone, second overtone, third overtone, जो भी मिल रहा है वो क्या होगा, वो मल्टीपल होगा, ठीक है, लेकिन वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा ही होना चाहिए। अगर मैंने नेचुरल फ्रीक्वेंसी फिफ्टी पकड़ा तो फिफ्टी से ज़्यादा ही जो भी फ्रीक्वेंसी होगा, जो भी हर्ट्स में होगा, उसी को हम लोग overtone बोलेंगे। ठीक है, तो हम लोग फर्स्ट overtone बोलते हैं, सेकेंड overtone बोलते हैं। फर्स्ट हार्मोनिक के बाद में ही हमारा फर्स्ट overtone रेडी होता है, याद रखना, फर्स्ट हार्मोनिक के बाद ही हमारा क्या रेडी होता है, फर्स्ट overtone रेडी होता है। चलो इसको आगे और रीड करते हैं, हमारे बुक में देखो क्या दिया है वो रीड कर लेते हैं हम लोग।
वो चीज़ें भी हम लोग रीड कर लेते हैं फिर से। तो यहाँ पर देखो क्या बोल दिया गया है, this are called natural frequency और of normal mode of oscillation. The minimum of this frequency is term the fundamental frequency of the और the first harmonic. जो हमारा नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, जो भी चीज़ें होती है आगे पीछे जा रही है, स्ट्रिंग में वेव तैयार हो रही है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सब हमारी क्या हो जाती है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी में हम लोग काउंट करते हैं। और जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है उसी को हम लोग फर्स्ट हार्मोनिक बोलते हैं, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फर्स्ट हार्मोनिक बोलते हैं। आगे the corresponding mode of oscillation is called the fundamental mode और फंडामेंटल टोन। फंडामेंटल टोन बोला है, overtone नहीं। इसी मोड को हम लोग ने क्या बोला है, इसी फंडामेंटल मोड ऑफ ऑसिलेशन को हम लोग ने, इसको आप लोग फंडामेंटल मोड बोल दो या फिर फंडामेंटल टोन बोल दो। Okay, the term overtone is use to represent higher frequency, ठीक है। तो overtone वर्ड हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, हायर फ्रीक्वेंसी के लिए यूज़ करते हैं। मतलब नॉर्मल फ्रीक्वेंसी जो हमारी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है उसके ऊपर वाली फ्रीक्वेंसीज के लिए हम लोग overtone वर्ड यूज़ करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। The first frequency higher than the fundamental frequency is called the first overtone. समझ में आ गया मैंने क्या बोला, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी से जो हायर होगा उसी को हम लोग फर्स्ट overtone बोलते हैं, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अभी यहाँ पर देखो और क्या बोला गया है, the next frequency higher is the second overtone and so on. और उससे बड़ा होगा तो सेकंड दे देंगे, उससे बड़ा होगा तो उसको थर्ड overtone नाम दे देंगे। आगे the term harmonic is used when the frequency of the particle particular overtone is an integral multiple of the fundamental frequency. अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पर हार्मोनिक का भी डेफिनेशन दे दिया है। The term harmonic is used when it is used when when the frequency of the particular overtone particular overtone is an integral multiple of fundamental frequency. Integral multiple, ठीक है, इंटीग्रल मल्टीपल मतलब जो मैंने आपको बताया वन टू थ्री फोर किसके साथ मल्टीपल होगा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी के साथ, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Harmonics बोलते हैं। अच्छे से समझ लो इस बातों को, ठीक है। Hence they are terms as harmonics, इसलिए हम उसको Harmonics बोलते हैं। But all harmonics may not be present in a given sound. अब इसको मार्क करके रख लो कि हर साउंड में हर harmonic, all all harmonics may not be present in the sound wave और साउंड, ठीक है। अभी सभी Harmonics प्रेजेंट होना ये ज़रूरी नहीं है। First harmonic, second harmonic, third harmonic, fourth harmonic, ये सब प्रेजेंट होना कंपलसरी नहीं है। आगे the overtone are only those multiple of fundamental frequency which are actually present in the given sound. अभी आप लोग बोलोगे ये साउंड में प्रेजेंट होता है क्या है, कौन सी overtone प्रेजेंट होती है, कौन सी हार्मोनिक प्रेजेंट होती है। तो मैं आपको बता दूं कि हम लोग को क्या करना है, ऑड ऑड नंबर जो होते हैं फिफ्टी, वन फिफ्टी, ठीक है, ऑड, ठीक है, थ्री से मल्टीप्लाई किया वन फिफ्टी, फाइव से मल्टीप्लाई किया तो कितना मिलेगा हमें फिफ्टी के साथ ट्वेंटी टू फिफ्टी। तो हमारा क्या है इंटीग्रल पार्ट मतलब वन थ्री फाइव, उसके साथ अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे जो हमारी फ्रीक्वेंसी है नेचुरल फ्रीक्वेंसी, तो हमें वो फ्रीक्वेंसी हमें overtone मिलेगी और उन्हीं फ्रीक्वेंसी के हम लोग साउंड देख सकते हैं। आगे आगे देखो यहाँ पर क्या दे दिया है, The overtone are only those frequency of the fundamental frequency which are actually present in the given sound. The harmonics may or may not be present in the sound so produced. ठीक है, तो Harmonics प्रेजेंट हो भी सकता है, प्रेजेंट नहीं भी हो सकता है जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, to understand the concept of harmonics and overtone let us study the vibration of air column. तो अभी इसको समझने के लिए हमारे बुक में और बहुत सारी चीज़ें दे दी गई है कि एक वाई एक पाइप ले लिया, एक पाइप को हम लोग ने एक साइड से क्लोज कर दिया। जब एक साइड से क्लोज कर देंगे तो उसके अंदर जब साउंड वेव ट्रैवल करेगा तो उस वेव को ट्रैवल करने के बाद में उसमें हम लोग कुछ पढ़ाई करेंगे, उसका हम लोग देखेंगे कि वो वेव में कहाँ पर नोड बन रहा है, कहाँ पर एंटी नोड बन रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस Harmonics और overtone को बहुत अच्छे से इन एग्जाम्पल को हम लोग समझेंगे। कौन कौन सा एग्जाम्पल दिया हमारे बुक में, एक पाइप में से vibration जा रहा है जिसका एक एंड क्या है, क्लोज है। फिर उसके बाद में हमारा एग्जाम्पल देते हैं कि दोनों एंड क्या है, ओपन है। अभी इसमें और एक प्रॉब्लम होती है कि जब हमारा एंटीनोड तैयार होता है तो एंटीनोड जस्ट एग्जैक्टली, अभी यहाँ पर मैं एग्जाम्पल आपको देके समझाने की कोशिश करता हूँ कि हमारा क्लोज्ड पाइप है, यहाँ पर हमारी वेव क्या कर रही है, यहाँ पर हमारी वेव अंदर ऐसे अंदर से बाहर की तरफ आ रही है, ठीक है, अंदर से बाहर की तरफ आ रही है। तो अभी पता है यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर नोड बनेगा। तो अभी आपको पता है कि यहाँ पर एग्जैक्टली ओपनिंग में ही एंटीनोड बनेगा, क्या ये आपको पता है? शायद ना बने, शायद बन जाए, ठीक है। तो हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पर जस्ट ओपनिंग पर हमारा एंटीनोड नहीं बनता है, एंटीनोड शायद से यहाँ पर बन जाए, ठीक है। एंटीनोड यहाँ पर बन के फिर ऐसे हमारा आगे की तरफ ऐसे हमारी वेव चली जाए, ठीक है, ऐसी हमारी वेव ऐसे यहाँ पर ऐसे करके ऐसे ट्रैवल करते रहे। तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि वो बराबर यहाँ पर ओपनिंग के टाइम पे ही वो एंटीनोड बनाए, ठीक है। तो यहाँ पर कंडीशन होती है, ये जो करेक्शन होता है इसको हम लोग एंड करेक्शन बोलते हैं कि एंड करेक्शन को कंसिडर कर लो तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर नोड और एंटी नोड कहाँ पर बन रहा है, ठीक है। एंड करेक्शन को हम लोग इन्वॉल्व कर लेते हैं, वो हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे कि एंड करेक्शन होता क्या है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये जो सब सारी चीज़ें हैं इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अभी हम लोग ने क्या डिस्कस किया, दो टर्म डिस्कस किया। पहला टर्म है Harmonics. Harmonics क्या है हमारा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी का इंटीग्रल मल्टीपल है, ठीक है। और overtone क्या होता है, हायर फ्रीक्वेंसी होता है, ठीक है। और कुछ प्रॉब्लम इसमें और अच्छे से आप लोग थ्योरी रीड कर लोगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, पक्का। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बहुत गर्मी हो गया, नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, इसको छोटा ही रखते हैं, दस पंद्रह मिनट का जो भी वीडियो होगा आप लोग उसको समझ लेना, ठीक है। अगर समझ में आ गया हो तो लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। चलिए जाइए पढ़ाई कीजिए, बाय।